तो हमारा जो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे लिए अराइज होता है वो ये है कि क्या साउंड को ट्रैवल करने के लिए मीडियम की ज़रूरत है, और अगर है तो कौन-कौन से मीडियम में साउंड ट्रैवल कर सकता है। तो इस सब क्वेश्चन का आंसर हम आज ढूंढेंगे। तो हमारा जो पहला क्वेश्चन है कि साउंड को ट्रैवल करने के लिए क्या मीडियम की ज़रूरत है। तो अगर हम एयर को हटा दें कहीं से तो क्या साउंड वहाँ पर ट्रैवल करेगा, यानी कि वैक्यूम क्रिएट कर दे। तो रियल लाइफ में हम वैक्यूम तो क्रिएट कर नहीं सकते, लेकिन हम एयर की क्वांटिटी को रिड्यूस कर सकते हैं, यानी कि हम किसी चीज़ को एक बॉक्स में बंद कर सकते हैं। तो वही चीज़ हम यहाँ पे करने वाले हैं कि हमारे पास यहाँ पे एक मोबाइल फ़ोन है, इसके अंदर हम एक सॉन्ग प्ले करते हैं, ठीक है। आपको सॉन्ग की आवाज़ सुनाई दे रही है। अब हम इसको क्या करेंगे, अब मैं इसको क्या करने वाला हूँ, बॉक्स के अंदर रख दूंगा और बॉक्स के अंदर रखने के बाद मैं बॉक्स को क्लोज कर दूंगा। तो आप देखना कि साउंड में क्या डिफरेंस आता है, साउंड की लाउडनेस में। आप देख सकते हो साउंड कैसा सुनाई दे रहा है, बहुत धीमा। अगर मैं इसको खोल दूं तो जैसा कि आपने देखा कि साउंड जो है वो यहाँ पे आपको कैसे हुआ, लाउड और स्लो दिखाई दिया। क्यों? क्योंकि जब हम बॉक्स को बंद कर देते हैं तो उसके अंदर जितनी एयर है सिर्फ उतनी ही एयर में साउंड ट्रेवल करता है, लेकिन जब हम बॉक्स को खोल देते हैं तो सराउंडिंग एयर भी उसके साथ में रिएक्ट करती है। तो यानी कि अगर एयर को जितना कम कर दिया जाएगा साउंड उतना ही कम हो जाएगा। यानी अगर इस बॉक्स के अंदर के हम सारी एयर निकाल दें और उसमें वैक्यूम क्रिएट कर दें तो वहाँ पे कोई साउंड नहीं होगा। इसका बेस्ट एग्जाम्पल है हमारा आउटर स्पेस। आउटर स्पेस में हमें कोई चीज़ सुनाई नहीं देती क्योंकि वहाँ पे किसी भी तरह की कोई एयर नहीं है। अगर वहाँ पे एयर होती तो सन पे होने वाले जो ब्लास्ट हैं वो हमें अर्थ तक सुनाई दे रहे होते, या फिर जो एस्ट्रॉइड टकराते हैं वो सब साउंड हमें सुनाई दे होते, लेकिन ऐसा कोई भी साउंड हमें सुनाई नहीं देता, जिससे ये क्लियर होता है कि साउंड को ट्रैवल करने के लिए मीडियम की ज़रूरत है। तो हमने ये तो पता कर लिया कि साउंड को ट्रैवल करने के लिए मीडियम की ज़रूरत है, लेकिन अब क्वेश्चन ये होता है कि साउंड कौन से मीडियम में ज़्यादा फास्ट ट्रैवल करेगा, एयर में, लिक्विड में या सॉलिड में। तो इस चीज़ को हम कैसे पता करेंगे? तो एयर का जो साउंड है वो तो हमें पता है कि हम यहाँ से अगर कुछ बोल रहे हैं तो ये एयर में साउंड ट्रेवल कर रहा है, ठीक है। इसके अलावा हम और किसमें साउंड प्रोड्यूस कर सकते हैं, लिक्विड में। जैसे कि यहाँ पे मेरे पास एक टब है, इसके अंदर मैंने क्या किया, एक बेल को रखा हुआ है, ठीक है। इस बेल को मैं इसके अंदर बजाऊंगा तो साउंड प्रोड्यूस होगा। इस साउंड को सुनने के लिए आपको क्या करना है, अगर इसकी वाइब्रेशन को आपको फील करना है तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, अपने कान को इसकी सरफेस पे आप लगा सकते हो। पूरा कान मत डुबाना वरना आप कान में पानी घुस जाएगा। तो आपको सिर्फ सरफेस पे टच करना है ताकि आप इसकी वाइब्रेशन को फील कर सको और आपको पता चला कि साउंड लिक्विड में भी ट्रैवल करता है। ऐसे तो शायद तक आपको ये भी सुनाई दे सकता है बाहर से, लेकिन उतना क्लियरली नहीं सुनाई देगा।
अब इसके अलावा अगर हम बात करें तो साउंड सॉलिड में भी ट्रैवल करता है। इसका सबसे बढ़िया एग्जांपल है, आपने कभी ना कभी अपने क्लासरूम की बेंच के ऊपर सर रख के बेंच को बजाया ज़रूर होगा और आपको वो साउंड सुनाई देता है, ठीक है। तो यहाँ पे हम तीनों चीज़ को क्लियरिफाई कर सकते हैं कि अगर हम किसी चीज़ के ऊपर, जैसे इसके ऊपर अगर मैं टेबल के ऊपर अपने कान लगा के इसको बजाऊंगा तो मुझे वो चीज़ सुनाई देती है मेरे कानों में, राइट। यही सेम चीज़ आपने बेंच के साथ की होगी। तो यहाँ पे क्वेश्चन ये आता है कि साउंड एयर में ज़्यादा फास्ट ट्रैवल कर रहा है, वाटर में या सॉलिड में, तो ये कैसे पता चलेगा? इसका सिंपल सा एग्जांपल मैं आपको देता हूँ कि आपने यहाँ पे, आपके यहाँ पे कभी ना कभी ट्रेन की पटरी रही होगी और पटरी के ऊपर आपने बचपन में कान लगा के ज़रूर सुना होगा। तो आप देख सकते हो कि ट्रेन भले बहुत दूर हो, आपको दिखाई भी ना दे रही हो, उसकी कोई हॉर्न की आवाज़ सुनाई भी ना दे रही हो, लेकिन पटरी पर जब आप कान लगाते हो तो ट्रेन की आवाज़ आपको कानों में फील होती है। यानी कि जो साउंड है वो सॉलिड में सबसे फास्ट ट्रैवल करता है, इसी वजह से वो साउंड आपको इतनी दूर तक सुनाई देता है। इसके अलावा अगर हम सेकंड पे जाएँ तो लिक्विड में उससे कम फास्ट और एयर में सबसे स्लो ट्रैवल करता है। इसका सिंपल सा रीज़न है कि जो पार्टिकल्स होते हैं वो कितने कितने गैप पे हैं। जैसे कि हम बात करें कि अगर हमको हीट को फैलाना हो तो सॉलिड के अंदर हीट सबसे फास्ट ट्रैवल करती है, लिक्विड में उससे स्लो और गैस में उससे स्लो। तो क्यों होता है? पार्टिकल्स के ऊपर है, क्योंकि सॉलिड के जो पार्टिकल होते हैं बहुत पास पास होते हैं, लिक्विड के पार्टिकल थोड़े दूर होते हैं और गैस के पार्टिकल बहुत ज़्यादा दूर होते हैं। यही सेम रीज़न है कि जो पार्टिकल जितने ज़्यादा पास होंगे वो उतनी जल्दी साउंड को प्रोपागेट करेंगे या एक जगह से दूसरी जगह पहुंचाएंगे। इससे हम क्लियरली कह सकते हैं कि जो साउंड है वो सॉलिड में सबसे फास्ट ट्रैवल करता है और एयर में सबसे स्लो ट्रैवल करता है।